यदि मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ऐसे की पवन्सुत ने शनिदेव की रक्षा, यू तो शनिदेव की क्रोध से सभी डरते हैं और राहत पाने के लिए तमाम उपाय भी करते हैं। लेकिन एक समय ऐसा भी आया जब खुद शनिदेव कैद में थे और उन्हें आजादी चाहिए थी। तब हनुमान जी ने उनकी रक्षा की। इस पर शनिदेव ने प्रसन होकर वर्दान मांगने को कहा तो उन्होंने अपने भक्तों के लिए एक विशेश वर्दान मांगा। कारागार में शनिदेव भी नजर आये जो कि उल्टा लटके हुए थे। पवनसुत ने जब शनी से उल्टा लटके होने का कारण जाना तो पता चला कि रावन ने अपने योगबल से उनकी साथ कई अन्यग्रहों को कैद किया है। ये जानकर हनुमान जी ने शनिदेव को रावन के जेल से आजादी दिलाई थी। इससे प्रसन होकर शनिदेव ने हनुमान से वर्दान मांगने को कहा। तब उन्होंने वर्दान में अपने लिए नहीं बलकी अपने भक्तों के लिए एक वचन मांगा। उन्होंने कहा कि कलियूब में शनिदेव हनुमान भक्तों को अशुब फल नहीं देंगे। बजरंग बली के भक्तों से रुष्ट नहीं होते शनिदेव। हनुमान जी ने शनिदेव को रावन की कैद से मुप्त कर आया था। यानी कि उनके कश्टों को दूर करके उनकी रक्षा की थी इसलिए शनिदेव ने यह वचन दिया कि जो भी शनिदेव का भी